नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब? स्वागत है आपका हमारे YouTube channel examanubhav पर। फ्रेंड्स, काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी आ रही है उत्तर प्रदेश से पुलिस कांस्टेबल भर्ती से संबंधित जानकारी, ब्रेकिंग न्यूज़ है। साठ हज़ार दो सौ चौवालीस पदों पे जो एग्ज़ाम डेट है उससे संबंधित ये जानकारी होगी। एग्ज़ाम डेट में कुछ बदलाव देखने को मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पर हम बात करेंगे, जैसा कि जानकारी मिली है कि 50 लाख फॉर्म ऑनलाइन किए गए हैं और 50 लाख का आवेदन आने के बाद इतनी बड़ी मात्रा में, यानी कि जो अनएक्सपेक्टेड हैं और इन्हीं आयोग को पता था, पता आयोग को तो 30 लाख तक का एक एक्सपेक्टेड था कि 30 लाख तक आवेदन आएंगे, मगर जो एज में तीन वर, तीन वर्ष की छूट दी गई है उसके चलते अभ्यर्थियों को मौका मिला है, क्योंकि 2018 के बाद 2023 में ये विज्ञापन निकाला गया। पाँच वर्ष भाई जो कैंडिडेट ओवर एज हो गए थे वो तो इस फॉर्म में नहीं सम्मिलित हो पा रहे थे, मगर तीन साल की छूट देने के बाद क्योंकि उसके चलते यहाँ पर काफ़ी आवेदन आए हैं और इनकी संख्या बढ़ के 50 लाख हो गई है। ये 50 लाख जो आवेदन आए हैं, इसके बाद अब ये जो एक दिन में तो एग्ज़ाम होना असंभव है, और यदि होगा तो कहीं ना कहीं आपको सेंध मारी या कह सकते हैं कि पेपर आउट जैसी समस्या देखने को मिल सकती हैं, क्योंकि जब इंटीरियर जगह पे सेंटर जाएगा तो इतनी व्यवस्थाएं भी नहीं होती हैं, तो इससे ऐसी चीज़ें होनी लाजमी हैं। अब यहाँ पे इतने बड़े मात्रा में आवेदन आने के बाद एग्ज़ाम कंडक्ट करवाना है। जैसा कि पहले यहाँ पे 26 दिसंबर की अपडेट मैंने आपको दी थी, यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे दो तिथि आयोग ने दी थी, 11 फरवरी और 18 फरवरी एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने के विषय में यहाँ पे जानकारी दी गई थी। यहाँ पे रेणुका मिश्रा जी के द्वारा बताया गया कि इस तिथि में दो तिथि दी गई हैं, यहाँ पर किसी भी तिथि में एग्जाम कंडक्ट करवाया जा सकता है। अब यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा कि यहाँ आज की जो अपडेट है 24 जनवरी, ये लेटेस्ट अपडेट है और ये जिला है हाथरस। यहाँ पे डीएम को जैसा कि इस विषय में अवगत कराया गया कि उत्तर प्रदेश पुलिस में आरक्षी नागरिक पुलिस के पदों पर सीधी भर्ती 2023 की लिखित परीक्षा के आयोजन के संबंध में यहाँ पे जो जिले में कितने परीक्षा केंद्र हैं, जैसे यहाँ पर उनचास परीक्षा केंद्र हाथरस में है और इन्हीं परीक्षा केंद्र में ये जो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा। पहले तो 18 फरवरी थी, मगर इतनी ज़्यादा आवेदन आ गए हैं आयोग में 50 लाख के लगभग, तो परीक्षा तिथि में बदलाव क्या किया गया है यहाँ पे देख सकते हैं। नंबर दो पॉइंट में आप देखेंगे कि प्रश्नगत प्रकरण में अवगत कराना है कि उक्त भर्ती है तो अभ्यर्थियों के अत्यधिक आवेदन पत्र प्राप्त होने के दृष्टिगत इस भर्ती की लिखित परीक्षा दिनांक 17 फरवरी और 18 फरवरी को दो दो पालियों में कराए जाने का निर्णय लिया गया है तथा लिखित परीक्षा से एक दिन पूर्व अर्थात यानी 18 फरवरी को आवश्यक तैयारी हेतु भी परीक्षा केंद्र की आवश्यकता होगी। यहाँ पे सॉरी 16 फरवरी को भी इस परीक्षा केंद्र की आवश्यकता होगी। भाई वहाँ पर जितने भी पेपर होंगे, जैसे ओ एम आर सीट वगैरह होती है, जितनी भी चीज़ें होती हैं वो चीज़ें वहाँ पे उपलब्ध कराई जाएंगी एक दिन पहले ही, तभी मॉर्निंग शिफ्ट में चीज़ें उपलब्ध हो पाएंगी। तो इसी क्रम में आपको ये भी जानकारी देना है कि 16, 17, 18 फरवरी यहाँ पे जानकारी मांगी गई है डीएम हाथरस के द्वारा कि भाई आपके जो ज़िले में उनचास परीक्षा केंद्र हैं, यहाँ पर उपरोक्त परीक्षा केंद्रों के 17 फरवरी 18 फरवरी को लिखित परीक्षा संपन्न कराने एवं दिनांक 16 फरवरी को आवश्यक तैयारी हेतु परीक्षा केंद्र उपलब्ध कराने की सहमत मांगी गई है। तो जो भी कॉलेज होंगे, जैसे कि मैंने अभी पिछला वीडियो डाला, वहाँ पर एक सहमत पत्र मांगा जाता है कि आपका जो परीक्षा केंद्र है आ, सही है, जिसमें सीसीटीवी कैमरे हैं, पानी की सुविधा है, टॉयलेट सही है कि नहीं, जो भी चीज़ें हैं, और अभी क्या कितने बाई कितने के कमरे हैं, एक कमरे में कितनी यानी कि कितने अभ्यर्थी बैठ सकते हैं, ये सब चीज़ें देखी जाती हैं। तो यहाँ पे ये चीज़ें बताई गई हैं। तो यहाँ पे मोटी मोटा आपको ये बताना है कि जो एग्ज़ाम होगा वो पोस्टपोन नहीं होगा, डेट नहीं बढ़ेगी और एग्ज़ाम की जो अपडेट निकल के आ रही है सत्रह अट्ठारह फरवरी निकल के आ रही है। इन्हीं दो दिवस में एग्ज़ाम होगा और चार पालियों में आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा। तो आप गफलत में ना रहें, अपनी तैयारी यदि धीमी कर रहे हैं तो उसे और बढ़ा दें और सत्रह अठारह फरवरी को आपका एग्ज़ाम होगा। और भी जानकारी आप यदि चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे मैं यदि कोई वीडियो डालता हूं पुलिस भर्ती से संबंधित कोई भी ब्रेकिंग न्यूज़ आती है तो आप तक समय से पहुंच जाए। बेल आइकन को प्रेस करने से आपको टाइमली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। धन्यवाद।